परमिस्त्र धेई आचार्य प्रवर अध्यात्म के उज्वल नक्षत्र के स्री चर्णों में सब भक्ती वंदना मंत्री मनी प्रवर के स्री चर्णों में वंदना विराजी चारी त्रात्मों के चर्णों में वंदना सम्मानित मंच जीवन विज्ञान प्रशिक्षक एम कार्य करता उपस्ति धर्म सभासद जीवन विज्ञान प्रशिक्षक कार्य करता सेमिनार का शुबारंब पुज्य प्रवर आचरश्री मार्शमन जी की सन्निधी में शुबारंब होने जा रहा है मैं शुबारंब के लिए मंगला चरण के लिए सादर निवेदन मुनिश्री निरज कुमार जी आंतिक प्रायूगिक दूनु कासैयुत संगान हू शेक्षाकानव अभियान हू शेक्षाकानव अभियान हू विद्या की प्रांगन में अब ध्यापक जीवन विज्ञान हू शेक्षाकानव अभियान हू शेक्षाकानव अभियान हू जीवन जीने की श्रेष्ट शेली, स्वस्त समाज की सरंचना एवं मुल्य परक शीक्षा का दरपण है जीवन विज्ञान शारीरिक और बौधिक शीक्षा तो हमें इसकलों के माध्यम से मिल ही जाती है जैसे शारीरिक विकास के लिए खेल कुद्व एक्सेसाइज की व्यवस्ता रहती है बौधिक विकास के लिए पठन पाठ्यन की सामगरी वपाठ्यक्रम उपलब्द रहते हैं किन्तु शिक्षा में संतुलन वसरवांगिनता के लिए मानसिक वबावनात्मक शिक्षा आवशक हो जाती है उसी की संपूर्ती जीवन विज्ञान की शिक्षा द्वारा हो रही है जीवन विज्ञान की शिक्षा नई विदा का नाम है इसमें पड़ाया कम जाता है प्रियोग अधिक करवाया जाता है आज की कार्याशाला में सेमिनार में अलग-अलग शेत्रों से जीवन विज्यान प्रशिक शक वाकार्य करता व्यक्तित विकास कार्याशाला के लिए प्रस्तूती देने प्रस्तूत हुए हैं प्रस्तुति का कार्य अलग से कॉन्प्रेंस हाल में समायोजित है इसी क्रम में आमन्तित करना हूँ पुज्य प्रवर आचारश्री के स्री चर्णों में किट समर्पन के लिए स्वगाता द्यक्स आचारश्री मास्रमन व्यवस्ता समिती केलवा श्री परमेश्वर जी बोरा क्रपाय पदारें और पुज्य प्रवर के स्री चर्णों में किट समर्पन करें स्वागत बाशन है तू विनम रदुरोत स्वागत द्यक्ष आचारश्री महास्रमन चातुरमास विवस्ता समिधी केलवाश्री परमेश्वर्जी बोरा परण पावं अच्छी स्चर्णों में कोटी कोटी वन्दन आदर्ने मंत्री मुनिवर जीवन विग्यान प्रबारी मुनिस्री किशनलाल जी अन्या सादू साद्वी बंद को बावबरा वंदन जीवन विग्यान से जुड़े कारिकरतागान प्रसिक्सत एवं उपस्तित बंदों एवं भहिनों जीवन विग्यान सिक्सा जगत के लिए अनुपम वर्दान है हमारी सिक्सा पदती में विद्यारतियों में बोधिक एवं आर्थिक विकास के पक्समें प्रबल किया जा रहा है परन्तु भावात्मिक विकास पर त्यान नहीं दिया जा रहा है जब बालक भावात्मिक रूप से सुद्रड नहीं होता है तो उसे तनाव क्रोध की बहुलता आत्म विश्वास की कमी आदि समश्यों से जूजना पड़ता है भावात्मुक रूप से कमजोर हुने पर ही व्यक्ति अपने समाज ये उराष्ट के प्रती कर्टवियों से दूर होता जा रहा है इसी पक्स को द्यान में रखकर आच्चाश्री माप्रग्य ने सिक्सा के साथ जिवन विग्यान को प्रस्तूत किया उनके द्वारा प्रदत या उदान सबेव विद्यालों में समान रूप से लागू हो इस बात की अप्यक्सा है इस संदर्ब में जिवन विग्यान से जुड़े कारी करता गान मतुपूर्ण हुमिका निभा सकते हैं आप लोगों की जाग रुकता जिवन विग्यान को गत्य देगी और इसे व्यापक बनाएगी आपके कारियों को गत्य देने के लिए आपकी प्रस्तूति को प्रभावी बनाने के लिए और जिवन विग्यान की नई कारियोजनाओं को अवगत करने के लिए आज के इंद्रियस जिवन विग्यान अकादमी द्वारा या सेमिनार आयोजित है इस सेमिनार में पदा रहे हैं आप सभी का मैं स्वागत अभी नंदन करता हूँ और आप इस सेमिनार में जिवन विग्यान का विशेश प्रस्टिक्शन प्राथ कर आच्छा स्री महास्रमन जी से नई उर्जा पाकर अपने सेक्टर में नए जोस एम वोस के साथ कारे करने में अपने आपको नियोजित करेंगे ऐसी आसा व्यक्त करता हूँ ओम अरहम प्रेक्शा प्राध्यापक मुनि श्री किशनलाल जी जीवन विग्यान सेमिनार के उद्देश एम वक्तवि के बारे में आपको अवगत कराएंगे स्रदे मुनि श्री किशनलाल जी परमस्रद्धी आचारी चरन मंत्री मनेजी आदरने सादू और उपस्चित सेमिनार में संभागियो जीवन विग्यान एक ऐसी विधा है जिसके माध्यम से संसकारों का निर्मान किया जा सकता है तक व्यक्ति श्रेष्ट बनना चाहता है और श्रेष्टता उसमें है उस स्रेष्टता को किस रहसे उजागर किया जासके हर आदमी में विश्वास पैदा किया जासके, मेरे में वी ओक शमता है, कि मैं एक स्रेष्ट व्यक्ति भी बन सकता हूँ, और जैन दर्शन तो यहां तक कहता है, हर आत्मा में परमात्मा बनने की एक शमता है, वह परमात्मा बन सकता है, उसमें वो बीज हैं, वो शंशकार है कि मसंस्कारों को जागिर्ट करने के लिए कुछ व्यक्तियों की प्रेजरTION होती है कुछ व्यक्ति स्वतर ही जागिर्ट होते हैं लेकिन कुछ व्यक्तियों को जागिर्ट करना होता है तो आप बड़े भाग्य साली हैं कि इस कारेक्रम में आपको आचायर सी की संदर्धी तो मिली रही है, मंत्रमने भी विराज रहे हैं और इस संदर्ध में जो संभागी कारेकरता यहां उपस्तित हुए हैं, वे लोग किस तरह से जीवन विज्ञान को स्कूलों में, कारेसाला के मध्यम में समाज में और साथ साथ में तेश के हरक्षित्र में पहुंच सके, आजकल मीडिया बड़ा प्रभावी हो गया है, शक्ति सारी हो गया है, तो जो कारेकरता अपनी प्रस्तूती से समाज के लोगों को उत्प्रेरिट कर सकते हैं, इसलिए यह कारेसाला आयोजित की गई है, संसकार निर्मान के लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं, और सिक्षा जगत में जैसा की आचारे स्री बार बार फ्रमाते हैं, कि भावात्मक विकास होना बहुत जरूरी है, आजकल बच्चों का इमोशन इतना अधिक हो जाता है, कि छोटी सी बात के लिए, वे आपको भी मालने तयार हो जाते हैं, और स्कूल के दोस्तों को दुमाना सामाने बात हो गई है, ऐसी परिस्टिती में समाज के उन नो नहालों को एक नई दिश्टी दी जाए, एक नया चिंतन दिया जाए, कोई नया विचार दिया जाए, एक बात स्वस्ट है, माता पिता अपनी नो नहालों के लिए लाखों लाखों को रुपया खर्श करते हैं, लेकिन अंत में जब वो थोड़ा सा सामने देखते हैं, तो माबाप हैरान हो जाते हैं, और उनकी बात को उनके मानना होता है, एक समय था, तीन चार संतान होती थी, अगर कोई कहना नहीं माने, तो तो रहने दे, तो यह ले, का मेरे को बीस जार चाहिए, तो ताविन कार करता है, तो मा कहती है, इसको दे दो, कि और कुछ कर बेठेगा, तो मुश्य बत्र होगी, तो ऐसी परिष्टिती में, समाज के उन प्रुवद्ध विक्तियों का, जो अपनी बात को अहिवक्त कर सकत हैं, ऐसी परिष्टिती में, वो लोग अगर थोड़ा सा काम करें, आचार यवर, ऐसा सोचा गया है, कि समाज में कम से कम दस विक्ति, ऐसे हो, कि जो हरे एक प्रांद में जाकर रिके, विक्तित विकास के बात को प्रस्तुत कर सकते हैं, इन में से बहुत से प्रवुद्ध हैं, अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, इस काम के साथ में, अगर इस समाज का काम भी सुरू कर दें, तो बहुत इच्छा हो सकता है, मैं पुने अपने बात को विस्तार देना नहीं चाहता हूँ, क्यों आचार सी और मंत्र मुनी की बात हम सुनेंगे, और उसकी बात में हम अगली चर्चाएं, अपने कॉंसेंस होर में करेंगे, मैं पुनाय आचारिशी को बंदन कर उठावा, नास्ता अंग्रें करेंगे दो. इसी क्रम मैं आमन्तित कर रहा हूं, वक्त तभी है तू, श्री बजरंग जी जेन. आराध्य के स्री चर्णों में सत्सत वंदन, स्रद्धेग, परंपुच्य गुरुदेव, मंत्री मुनी, प्रिक्षाप्राध्यपक किष्णलाल स्वामी, अन्य सादुगन, जीवन विज्ञान में के लिए विभिन्न छेत्रों से आईवेवे प्रभुद्गन, भाईयों और अभी भी बताया, जीवन विज्ञान के बारे में बहुत सुना, हम सब जानते हैं, अच्छा जीवन सभी जीना चाहते हैं, किन्तु कैसे जीए, चाहते हुए भी जो हम चाह रहे हैं, वो हमारे जीवन में नहीं आता है, जीवन विज्ञान, हमारा मंत्र एक गोल्ड माइन ह और गोल्ड सबको अच्छा लगता है, सोना किसको अच्छा नहीं लगता है, हर आदमी सोने के पास जाना चाहता है, सोना पाना चाहता है, किन्तु कैसे हमारा ये प्रोडक्ट, इसमें हमारी पैकेजिंग कैसे हो, हमारा प्रेजेंटेशन कैसा हो, कि लोगों का परसेप्शन ह कि मुझे भी यही सोना चाहिए इस प्रोड़क्ट को हम यदि ठीक से पैकेजिंग कर सकें ठीक से प्रेजेंट कर सकें और परसेप्शन ऐसा बना लें कि लोग हमारे पास आएं आज जो जीवन विग्यान की स्थिति है कि हमको जा जा कि स्कूलों में करना पड़ता है कि जी हम हमारे पास ये भस्म है ये सोने की भस्म है इसे ले लीजे आपको फाइदा होगा मैं ये चाहता हूँ कि हमारे जितने भी प्रबुद्ध लोग हैं कुछ इस तरह की चीज बनाएं कि स्कूल वाले हमारे पास आएं और हमारा पुरा साल पुरा बुक रहे कि हम कैसे ये जीवन अच्छा बन जाए और जो जो सिक्षा है वो संस्कार के छलनी से छल कर जो हमारे संस्कृती है हमारी संस्कृती और हमारे संस्कार से युक्त हमारी सिक्षा हो यही छोटे में जीवन विज्ञान है इसकी इस दो दिन की कारिय साला में हम इसको कैसे वहां तक ले जाएं कि लोग हमारे पास आजाएं ये ही हमारा उद्देश्च है ओम अरहम सविनय सादर निवेदन मंत्री मनी परवर्शे प्रेणा पाते है तू